Hi beautiful souls, welcome to the Divine Family. मेरा नाम Renu है और आज वाली रीडिंग है कि आपको अब क्या करना चाहिए या क्या होने वाला है आपकी ज़िंदगी में, क्या आने वाला है आपकी तरफ। तो देखेंगे, एनर्जी चेक करेंगे हम लोग। यहाँ पर है मेरे पास तीन पाइल्स, आप कार्ड भी चूज़ कर सकते हो या आप चूज़ कर सकते हो ब्रेसलेट को। तो फर्स्ट ब्रेसलेट है पर्ल ब्रेसलेट, जो है dawn of love. Second bracelet है ग्रे ब्रेसलेट, जो है कार्ड वर्क ऑफ आर्ट। और थर्ड ब्रेसलेट आप चूज़ कर सकते हो जो है वाइट कलर शाइनी ब्रेसलेट, और कार्ड है डील विद द अनएक्सपेक्टेड। आप टाइम ले सकते हो, मेडिटेट कर सकते हो, पॉज कर सकते हो वीडियो को जैसे भी आप चाहो। तो मैं स्टार्ट करती हूँ पाइल नंबर वन के साथ। हाय पाइल वन, तो अगर आपने ये वाला ब्रेसलेट चूज़ किया है जो है वाइट पर्ल ब्रेसलेट, और या फिर आपने ये वाला कार्ड चूज़ किया है dawn of love. Love is rising on the horizon of your life. तो कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में ऐसा आ रहा है, मैं ये नहीं कहूँगी कि ये डेफिनेटली आपका सोलमेट है या कोई ऐसा आपको प्यार करने वाला है, हो भी सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ें जो आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, चाहे वो खुद को प्यार करना है या बहुत ज़्यादा जो चीज़ जो है आपके सोल को अच्छी लगती हैं, उन चीज़ों के लिए आप पैशनेट हो रहे हो, वो चीज़ों को पाने के लिए आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट करने के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो। यहाँ पे मुझे वो एनर्जी लग रही है कि आप बहुत ज़्यादा यू नो एफर्ट्स करनी, किसी चीज़ को uh, शिद्दत से जो है ना चाहना, उसको मैनिफेस्ट करना, उसके लिए मेहनत करनी, एफर्ट्स करनी, डिवाइन से प्रेयर्स करनी उस चीज़ के लिए, तो वो मैनिफेस्ट होती हुई नज़र आ रही है आपके लिए। अगेन कईयों के लिए ये माइंड के लिए कुछ करना, बॉडी के लिए कुछ करना, सोल के लिए कुछ करना, तो जो भी आपका यू नो आपके दिल में आ रहा है, आप जो करना चाहते हो, आप ट्रू लव है, चाहे वो सोलमेट है, चाहे वो खुद को बहुत ज़्यादा प्यार करना है, अपनी ब्यूटी का ध्यान रखना है, खुद को खुद के माइंड बॉडी सोल का ध्यान रखना है, उसको प्यार करना है, खुद को प्यार करना है, लाइफ के लिए पैशनेट होना है, लाइफ के लिए यू नो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाना है कि हाँ मुझे ये चाहिए, ये नहीं चाहिए। तो वो एक तरह की जो है ना कॉन्शियस एफर्ट करनी अपनी ज़िंदगी में, वो मैनिफेस्ट करने, अट्रैक्ट करने की जो आपको चाहिए एक्चुअल में।
ना कि जो नहीं चाहिए या जो सर्व नहीं करता आपको, वो नहीं। यहाँ पे आप रियलाइजेशन है, यहाँ पे, यहाँ पर जो है ना रिफ्लेक्ट है, रिव्यू है अपनी लाइफ का, अपने आप को देखने का, वो नज़रिया बदल गया है। यहाँ मुझे लग रहा है कि ट्रू सेल्फ बन गए हो आप, ट्रू सेल्फ बन रहे हो। ये आपको सच में इतने अवेयर हो रहे हो, आप कॉन्शियस हो रहे हो कि आ, मुझे ये चीज़ें चाहिए और मैं पूरी तरह से तैयार हूँ वो पाने के लिए, वो रिसीव करने के लिए, वो एफर्ट्स, वो सब कुछ, मैनिफेस्टेशन, एवरीथिंग। तो यहाँ पे वो आप अट्रैक्ट कर पा रहे हो जो भी आपका बहुत ज़्यादा जिससे आप प्यार करते हो। Live in the moment, what you are looking for is with you. पर उससे पहले जो भी अगर आपका ये स्पेशली अगर पर्सन है, ये प्यार जो है आपको ये लिव इन द मोमेंट यानी कि प्रेजेंट मोमेंट में जीना सीखना है, तभी आप अट्रैक्ट कर पाओगे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक तरह की गाइडेंस हो सकती है आपके लिए कि जो भी आपको पाना चाहते हो वो आपकी तरफ आ रहा है डेफिनेटली, लेकिन आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर प्रेजेंट मोमेंट को जीना है, वो बैलेंस लेके आना है। तो कहीं ना कहीं अगर आप सोलमेट को अट्रैक्ट कर रहे हो तो आपको यहाँ पे पहले खुद की अपनी यिन या यांग एनर्जी, खुद की फेमिनाइन या फिर मास्कुलाइन एनर्जी को सबसे पहले प्यार करना है, उसको स्वीकार करना है, उसको जागृत करना है, उसके साथ मिलाप करना है। यहाँ पे वो है बैलेंस लाना, देन आप अपने प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय कर सकते हो, जो भी आपके पास है उसको एंजॉय कर सकते हो, खुद को बहुत सारा प्यार कर सकते हो अगर आप प्रेजेंट मोमेंट में लिव करते हो। यहाँ राइट नाउ जो भी अगर चैलेंज मिला उसको भी स्वीकार किया, अगर कोई you know अच्छा मोमेंट आया, फन मोमेंट आया, उसको भी इंजॉय किया। तो हर तरीके से लाइफ को अपनाना, प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय करना, ये जो चीज़ें दूसरों से ढूंढनी है या you know दूसरों से नाखुश होना है, वो नहीं करना। आपको फॉरगिव करना है और खुद के ऊपर ध्यान देना है, खुद के बैलेंस के लिए और ज्यादा ध्यान देना है। क्योंकि नेक्स्ट कार्ड यहाँ पे है जस्टिस। यहाँ पे है कि आपके इमोशनल फुलफिल नहीं हुए क्योंकि आपने, आप दूसरों के ऊपर डिपेंड करते हो, दूसरों के ऊपर डिपेंड कर रहे हो। ये यानी कि वहां से भागना नहीं है आपको, इस बात को सोचना है, रिव्यू करना है कि एक्चुअल में आपके जो आप दूसरों के ऊपर डिपेंड कर रहे हो इमोशनली, क्या आपने अपने आप को बैलेंस किया, क्या आपने आप को हील किया, क्या आपने आप को प्यार करना सीखा, क्या खुद के जो है सोल को उसको प्यार करना सीखा, क्या जो है आपकी यिन एंड यांग एनर्जी, अपने अंदर की मस्कुलिन एंड फेमिनाइन के साथ मिलाप किया आपने, उसको किस किया। <laughs> तो ये वो एनर्जी है। तो प्रेजेंट मोमेंट रहना, बैलेंस लेके आना, और शायद ये आपकी लाइफ में आ रहा है। कुछ भी मैनिफेस्ट करने से पहले लाइफ में आपकी खुद की लाइफ में बैलेंस आना ज़रूरी भी है और लाना ज़रूरी है। खुद को हैप्पी करना, खुद में ही सब कुछ ढूंढना, आप सेल्फ सफिशेंट हो ये मानना, किसी को भी खुश रहने के लिए इमोशनली, फिजिकली, मेंटली ये किसी और पर्सन की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप अपने आप को प्यार करते हो, अपनी ज़िंदगी को प्यार करते हो, हील हो चुके हो, बैलेंस में हो अगर आप, तो आपके लिए हम लोग आ, मैं गाइडेंस देख लेती हूँ एंजल्स की तरफ से। Leadership, archangel Gabriel, it is time for you to assume your leadership power and position and lovingly guide others. तो कईयों के लिए ये है कि वो लोग तैयार हो रहे हैं, ये बैलेंस में आके वो तैयार हो रहे हो, आप अपने आप को तैयार कर रहे हो कि आप दूसरों को लीड करो, दूसरों को लीड कर सको, दूसरों को हील कर सको, दूसरों को बैलेंस में ला सको, दूसरों की लाइफ को गाइड कर सको। तो आपके लिए खुद को बैलेंस करना, बहुत ज़रा प्यार करना यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है और आपकी तरफ आ रहा है ये। जब आप ना अपनी ब्यूटी पे भी कैसे लगते हो आप, वो you know अपने ऊपर ध्यान देना, इसलिए नहीं कि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हों, आपका सोलमेट अट्रैक्ट हो। क्या खुद को आप अच्छा लगने के लिए कुछ करते हो? अपने बाल संवारने, <laughs> अपने आप को you know mirror में अप्रिशिएट करना, अपने आप को, अपने आप को शाबाशी देना कि आप खुद को, खुद के लिए क्या कितना कुछ करते हो, कितना साफ दिल है आपका, कितना आप लोगों को प्यार करते हो, कितना you know giver हो आप, इम्पैथ हो, हो सकते हो आप, कि आप दूसरों के लिए कितना सोचते हो, कितनी आपके दिल में जो है काइंडनेस भरी हुई है, दया भरी हुई है लोगों को। कभी अपने आपने आपने अपने आप को अप्रिशिएट किया? कभी कभी आपने खुद की तारीफ की है? ये वो है, खुद की तारीफ करना। तब लोगों से एक्सपेक्ट, तब भी एक्सपेक्ट नहीं करना लोग करें या ना करें। यहाँ पर खुद की ही, खुद को जो है ना, अपनी जो है सेल्फ सफिशिएंट को एंजॉय करना, खुद की लाइफ में खोना और खुद के लिए जो है ना अपनी माइंड बॉडी सोल को पूरी तरह से बैलेंस में लाना और खुद का ध्यान रखना और खुद का इतना ज्यादा प्यार करना खुद को कि और संवारना उसको, पास्ट में नहीं डूबे रहना, खुद को हील करना, वो पहचानना कि मेरी इमोशंस, मेरी फीलिंग्स को क्या चाहिए, क्या राइट now मुझे देने की ज़रूरत है, क्या हील करने की ज़रूरत है मुझे, और फिर उसके बाद बैलेंस में लाना, अपने आप को हील भी करना, अपनी ज़रूरतों को समझना, अपने आप की ड्रीम्स को मैनिफेस्ट करना, खुद के लिए कुछ करना।
और अगर आप खुद के लिए जियोगे, खुद के लिए सीखोगे, खुद को you know empower करोगे, खुद की डेवलपमेंट करोगे, तब भी तो आप किसी के लीडर बनोगे, दूसरों को you know empower कर सकते हो दूसरों को और दूसरों को गाइड कर सकते हो। अगर आप खुद के लिए खड़े होगे, स्टैंड लोगे, तभी तो दूसरों को हेल्प करोगे, सपोर्ट करोगे, एम्पावर करोगे और गाइड करोगे। तो यहाँ पे कईयों के लिए लीडरशिप क्वालिटीज हो सकती हैं जो आपको पहचानने की ज़रूरत है। यहाँ पे मेजर अरकाना है। So thank you thank you thank you thank you so much for watching pile one. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको रीडिंग कैसे लगी है, और अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हैं या कोर्स tarot learning course सीखना चाहते हैं मुझसे लेवल वन, टू या थ्री, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं angelguidance2020@gmail.com पर। फर्स्ट बैच लेवल वन का पाँच अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है और मुझे काफ़ी ईमेल्स आ रही हैं, वो पूछ रहे हैं कि आप पर्सनल रीडिंग फ्री दे रहे हो लेवल वन के साथ। यस, मैं पर्सनल रीडिंग लेवल वन के साथ फ्री दे रही हूँ। सर्टिफिकेट्स भी अवेलेबल है, इंग्लिश और हिंदी में भी अवेलेबल है और ये तीन वीक का कोर्स है जो नया बैच जो है आप मिस नहीं करियो, पाँच अप्रैल को शुरू हो रहा है। तो please contact me angelguidance2020@gmail.com पर। ये हमेशा ही ईमेल एड्रेस मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you thank you thank you so much for watching and bye for now. चलते हैं पाइल टू की तरफ। हाय पाइल टू, तो अगर आपने ग्रे ब्रेसलेट चूज किया है या फिर ये वाला कार्ड चूज किया है तो देखते हैं आपकी रीडिंग क्या आ रहा है आपकी तरफ, क्या होने वाला है। Work of art, be the portrait of divine beauty. यहाँ पे मुझे लग रहा है कि कोई ना कोई आपको जो है ना गिफ्ट आपको दिया जा रहा है, कोई ना कोई गाइडेंस, कोई चीज़, कोई बहुत पॉजिटिव एनर्जी, कोई आपके अंदर you know empress वाली ऊर्जा, यानी कि आप किसी ना किसी चीज़ को जन्म देने वाले हो, कुछ नया करने वाले हो, या आपको गाइड किया जा रहा है उस अंधेरे से बाहर निकल के कुछ प्रकाश फैलाने के लिए। तो I don't know वो आपका कौन सा प्रकाश वाली, कौन सा वो अच्छा you know talent है, वो स्किल है जिसको आपको शेयर करने की ज़रूरत है, जिसको जन्म देने की ज़रूरत है यहाँ पर। तो उसके साथ, उस लाइट के साथ आप प्रेग्नेंट हो, कुछ आपको हो सकता है कि आपको स्पिरिचुअल गिफ्ट हो सकता है आपका, कुछ ना कुछ यहाँ पे आर्ट क्रिएटिविटी हो सकती है, कोई क्रिएटिव प्रोजेक्ट हो सकता है जिसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है, आपको शेयर करने की ज़रूरत है सोशल मीडिया पे। वो जो आपकी प्रायोरिटी है, द लवर्स कार्ड यहाँ पे चूज करना, चॉइस का मुझे ज़्यादा लग रहा है। कईयों के लिए सोलमेट हो सकता है कि आप अट्रैक्ट कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, लेकिन मुझे वो लग रहा है कि वो जो ना सोल के लिए, सोल का, आपकी सोल को क्या पसंद है, वो पैशन, वो आर्ट, वो क्रिएटिव, वो, वो कुछ ना कुछ जो आप बहुत सालों से शायद मैनिफेस्ट कर रहे हो, जिससे आपको शायद सोलमेट से भी ज़्यादा प्यार है, वो जो आप काफ़ी देर से मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो, अब एंजल्स आपकी हेल्प कर रही हैं उस चीज़ को आपकी लाइफ में लाने के लिए, आपसे मिलाने के लिए, जिसको आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो। क्या है वो चीज़ जिसको आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो? तो यहाँ पे आपको प्रायोरिटाइज करने की, चूज करने की ज़रूरत है। कई लोग को कंफ्यूजन ही बहुत ज़्यादा होती है कि हम लोगों हम लोगों को प्यार में भी चाहिए, करियर में ये चाहिए, हम हेल्थ के लिए चाहिए, लेकिन यहाँ पर और कईयों के लिए हो सकता है कि आपकी हेल्थ जो है रिकवर हो रही है लवर्स कार्ड के साथ, आप रिकवर कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपको जो है ना, जो आपकी ब्यूटी का कोई ऐसा पार्ट है जिसको आपको शेयर करने की ज़रूरत है लोगों के साथ, तो वो क्या है? कईयों के लिए हीलिंग हो सकती है, वो किसी तरह से हील कर सकते हैं लोगों को क्रिस्टल्स के साथ, अपनी बातों के साथ, रेकी के साथ, काउंसलिंग के साथ। क्या है वो चीज़, उसको चूज कीजिए, प्रायोरिटाइज कीजिए, जानिए, सीखिए उसको। राइट नाउ आपके जो है वो पनपने वाला है, वो जन्म लेने वाला है, उसके ऊपर ध्यान दीजिए, उसको नर्चर कीजिए। Silencing the mind, let silence guide you to your inner peace. तो अगर आपको ये नहीं पता कि ये कौन सी चीज़ की बात कर रही हूँ, कौन सा प्रोजेक्ट की या कौन सा स्किल की बात कर रही हूँ यहाँ पर, तो आपको साइलेंस, अपने माइंड को साइलेंस की ज़रूरत है, जो साइलेंस इनर पीस की ज़रूरत है, जिससे आपको खुद ब खुद गाइडेंस मिल जाएगी। ये देखो यहाँ पर है ये यूनिवर्स की जो गाइडेंस आपके तरफ आ रही है। तो ये क्राउन चक्रा मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप साइलेंस रहोगे, पीस में रहोगे तो सुन पाओगे ये जो मैसेज आ रहे हैं, डाउनलोड्स आ रहे हैं कि ये कौन सा वर्क ऑफ आर्ट है, तो ये सुन पाओगे आप। यहाँ पर भी क्राउन चक्रा की बहुत ज़्यादा एनर्जी है, कलर्स हैं थर्ड आई के, क्राउन चक्रा के, तो आप सुन पाओगे। तो ये जो भी है ना, जो एंजल्स आपकी तरफ भेज रही हैं, इनमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ है, ये आपके फायदे के लिए आ रहा है। जो भी आपको राइट नाउ की प्रायोरिटी बनी हुई है आपकी लाइफ में, वो मैनिफेस्ट हो रही है यहाँ पर। जो भी आप चाहते हो, सबके लिए ये डिफरेंट हो सकता है। सब कईयों के लिए नई जॉब प्रायोरिटी, सॉरी नई जॉब, कोई सोलमेट, कोई you know promotion के लिए वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे, बहुत शिद्दत से जो ना मांग रहे थे। जो भी आप यूनिवर्स में भेज रहे थे एनर्जी, जो भी आप uh, बोल रहे थे, मैनिफेस्ट कर रहे थे, जिसकी तरह जिसकी तरफ ही आप एक्शन ले रहे थे, अपनी एनर्जी लगा रहे थे, अपना टाइम लगा रहे थे, वो आपकी लाइफ में एंजल्स आपकी हेल्प कर रही हैं लाने के लिए। यहाँ पर है टेन ऑफ सोर्ड्स, साइलेंस करना है, इस टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में नहीं रहना है। तो अगर आप इस you know dead वाली एनर्जी में, कोई यहाँ पे चेंज नहीं, कोई यहाँ पर you know ग्रोथ नहीं। तो इस जिन, जिनके लिए भी ये साइकिल है, जिस तरह का भी साइकिल है ये, चाहे आपका सिर्फ थॉट पैटर्न या सिर्फ ओल्ड बिलीव्स ही हैं या आपकी ओल्ड सेल्फ है जो आपको और सर्व नहीं करती है, उसको निकालने की ज़रूरत है। और आपकी नई सेल्फ को, कईयों के लिए करियर चेंज हो सकता है, कईयों के लिए बिल्कुल नया कुछ नया स्टार्ट करना है यहाँ पर, लेकिन हो सकता है कि कईयों के लिए ये बुक लिखना स्टार्ट कर देना, स्पिरिचुअल गिफ्ट ओपन हो जाने, जो भी आप चाहते थे वो आपकी तरफ आ रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर बैठना नहीं है। देखो कितनी डार्क एनर्जी है यहाँ पे। कुछ भी नया स्टार्ट करने के लिए, कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना हो, आपको नया स्किल सीखना है, टैरो सीखना है, कुछ भी आपको जो करना है, यहाँ पर वो मैसेज दिया जा रहा है कि पहले साइलेंस कीजिए अपने माइंड को और सोचिए क्या करने की ज़रूरत है। उस Divine Guidance को सुनिए और उसके लिए एक्शन लीजिए। लास्ट कार्ड आपके लिए देखते हैं pile 2 की angelguidance क्या है आपके लिए। Life review, Archangel Jeremiel, take inventory of your life, inventory of your life and resolve to change or heal anything that is unbalanced. Definitely आपने कईयों का जो पास्ट जो है हील नहीं किया, तो यहाँ पे पीछे मुड़ के आपको लाइफ को रिव्यू करने की ज़रूरत है, इस पास्ट को हील करने की ज़रूरत है, इसको छोड़कर जाने की ज़रूरत है यहाँ पे, ताकि आप कुछ नया स्टार्ट कर सको। जहाँ पे भी इस नई शुरुआत की ज़रूरत है, कुछ नया सीखने की ज़रूरत है, ग्रोथ की ज़रूरत है, वहाँ पे आप खुद की हेल्प कर सको। इस 10 वाले एंडिंग से जो है निकल सको। 10 में 1 भी होता है, नई बिगिनिंग आप ही को करनी होगी। अगर आप यहाँ से खड़े होंगे, अगर आप यहाँ से एक्शन लेंगे, अगर आप you know mind को सेट करेंगे कि यहाँ पर ठहरना आपको कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं है, ये एक्शन आप ही को लेना होगा। यूनिवर्सिटी सिर्फ यूनिवर्स आपके लिए अपॉर्चुनिटी भेज सकता है आपके लिए। तो क्या सीखना है आपको, तो ये आप साइलेंस करके अपने माइंड को सीख सक सुन सकते हैं गाइडेंस जो भी आपके लिए आ रही है यूनिवर्स की तरफ से। तो thank you, thank you, thank you so much for watching pile 2। Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है, और अगर आप personal reading लेना चाहते हैं या फिर tarot learning course level 1 2 3 मेरे से सीखना चाहते हैं, जिसको 3 महीने लगते हैं, इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है, सर्टिफिकेट्स भी अवेलेबल है। और level 1 के लिए काफ़ी स्टूडेंट्स मुझे ईमेल मिल रही हैं कि आप personal reading फ्री देते हो। यस, uh, yes, मैंने लास्ट बैच को नहीं दी थी, तो मैं दोबारा से आप लोगों की भरपूर डिमांड से मैं फिर से जो 5 अप्रैल को फर्स्ट बैच शुरू हो रहा है level 1 का, उसके लिए मैं 10 मिनट्स की personal reading फ्री देने दे रही हूँ, ऑफर दे रही हूँ। तो आप प्लीज़ मुझे कांटेक्ट कीजिए जल्दी से angelguidance2020@gmail.com पर। ये ईमेल एड्रेस हमेशा ही मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.
स्टार्ट करते हैं पाइल थ्री से। हाय पाइल थ्री तो अगर आपने ये वाला वाइट शाइनी ब्रेसलेट चूज़ किया तो देख लेते हैं आपकी रीडिंग क्या आ रहा है आपकी तरफ़ और क्या आपको करना चाहिए। Deal with the unexpected treat the unforeseen as a divine offering कईयों के लिए ना ये क्राउन चक्रा बहुत, ये colour purple colour third eye chakra crown chakra open हो रहा है गिफ्ट्स ओपन हो रहे हैं। तो बहुत सारी जो मिस्ट्रीज थी ना आपके लिए पहले, वो सारी मिस्ट्रीज आपको रिजॉल्व होंगी। तो ये इसलिए अनएक्सपेक्टेड है। कईयों के लिए एक एकदम से बड़ी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। कईयों के लिए ये ना ब्रेक थ्रू हो सकती है आपके करियर प्लेस पे यूट्यूब यूट्यूब चैनल पर, कहीं पे भी एकदम से you know भंडार, ढेर लग गया क्लाइंट्स का, आपके काम का, बहुत सारे काम का। तो कहीं, मैं कहीं से भी इस कार्ड को जो है नेगेटिव सेंस में नहीं देखती हूँ, क्योंकि ये आ रहा है साथ में इसके टेन ऑफ़ चैलिसेस जो भरपूर मैक्सिमम इमोशनल हैप्पीनेस जो मिलती है, वो टेन ऑफ़ कप्स की होती है। सबसे ज़्यादा हैप्पीनेस इमोशनल हैप्पीनेस जिसको कहते हैं ना कि दिल बहुत ज़्यादा बाग बाग हो गया, बहुत खुश हो गया। तो ये कुछ भी जो अनएक्सपेक्टेड है, अगर आप ये रीडिंग देख रहे हो तो सोचिए कि कहाँ आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, कौन सी चीज़ को यूनिवर्स से मांग रहे हो, वो अनएक्सपेक्टेड आपकी लाइफ में आने वाली है और उससे आपकी बहुत सारी खुशियाँ आपको मिलने वाली हैं। तो स्पिरिचुअल लोगों के लिए ये हो सकता है कि एक तरह से कॉन्शियसनेस रेज होगी, एक तरह से क्राउन चक्रा you know वो aha movement crown chakra open हो गया थर्ड आई एकदम से आप चैनलिंग करने लगे तो वो हो सकती है कईयों के लिए। करियर में एकदम से ब्रेक थ्रू मिल गया, कईयों के लिए ये बहुत सारे क्लाइंट्स आ गए। तो इस तरह से सबके लिए ये अन मतलब आप शायद रेडी भी नहीं थे, इसलिए यहाँ पर है deal with the unexpected. Simple pleasures करना क्या है आपका? Look for beauty that is all around you. तो आपको ना वो उस एनर्जी में अगर आप वेट कर रहे हो इस एनर्जी की, तो आप अगर रीडिंग को देख रहे हो तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अब सून ये एनर्जी आपके एंटर करने वाली है। इसलिए आपको करना है क्या, सिंपल प्लेजर, खुश रहना है ताकि वो जल्दी से मैनिफेस्ट हो जाए ये एनर्जी जो भी आपके लिए you know ten of cup की एनर्जी है, जल्दी से आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाए जो भी आप मांग रहे थे यूनिवर्स से। तो उसके लिए आपको खुश रहना है, प्लेजर, छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढनी है, प्रेजेंट मोमेंट में रहना है, पॉजिटिव रहना है, मैनिफेस्ट करते रहना है जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे थे। बैठना नहीं है ये सोच के कि ये रीडिंग देखी चलो वो तो आ ही रहा है, नो, लगातार आपकी क्या एफर्ट्स हैं, प्रेयर कीजिए, मैनिफेस्ट कीजिए, एक्शन लीजिए, हार्ड वर्क कीजिए, जो भी करोगे आप वो ज़रूर पाओगे और जल्दी से आएगा आपकी तरफ अगर आप कंटिन्यू करोगे जो भी आप कर रहे हो। Queen of swords, queen of swords जो डेफिनेटली नेगेटिव थॉट्स को कट करना, यहाँ पे नेगेटिव पीपल को कट करना, ताकि आप जो है ना प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय कर सको। अगर खुद की नेगेटिव थॉट्स हैं, उसको कट करना। जैसे मैंने अभी भी बोला है आपको कि पॉजिटिव सोचना है। ये नहीं कि चलो फिर से वो नेगेटिव थॉट्स में चले गए, चलो ये तो मैनिफेस्ट हो ही रहा है। नहीं नहीं। अगेन आपको कंटिन्यू करना है। पॉजिटिविटी को कंटिन्यू करना है, अपने एक्शंस को प्रेयर्स को, सब जो वो पॉजिटिव चीज़ें आप कर रहे हो, उसको कंटिन्यू करना है आपको इस एनर्जी को मैनिफेस्ट करने के लिए अपनी लाइफ में। नाइट ऑफ़ पेंटिकल्स तो कई लोग जो है ना इस अर्थ एनर्जी ये कमिटमेंट की वेट कर रहे थे, कोई प्रपोजल की वेट कर रहे थे, या फिर you know health के इम्प्रूवमेंट की वेट कर रहे थे, या कईयों के लिए ये आ, कोई मैसेज हो सकता है, कोई नया बिजनेस you know help किसी पर्सन की, वो पार्टनरशिप की आ, हो सकती है आपको हेल्प मिल जानी। कोई पर्सन जो है आप अकेला महसूस कर रहे थे, कोई पर्सन आपके साथ आके सपोर्ट में आपके साथ खड़े हो जाना, उसने हेल्प करना आपके खुद के बिजनेस के लिए। कईयों के लिए कमिटमेंट, शादी के लिए कमिटमेंट, कईयों के लिए पॉजिटिव मैसेज कोई आ गया यूनिवर्स से जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, कोई you know phone call आ गई, जॉब के लिए कोई फ़ोन कॉल आ गई। तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी, नाइट ऑफ पेंटिकल्स एक अपॉर्चुनिटी जो धीरे चलती है पर डेफिनेटली ये कंसिस्टेंट है, ये आपकी तरफ आ रही है। तो देख लेते हैं फाइनल कार्ड angelguidance की तरफ से आपके लिए। Pile three, teaching and learning, Archangel Zadkiel, keep an open mind and learn new ideas, then teach these ideas to others. तो डेफिनेटली अगर आप कुछ नया स्टार्ट कर रहे हो, नया कुछ सीख रहे हो, वो आपको बोला जा रहा है कि आप ओपन रखिए माइंड को और नए आइडियाज जो भी आपको दिए जा रहे हैं उनके सीखिए, उनको कोर्सेज की लीजिए, ऑनलाइन कोर्सेज ले सकते हो आप, क्योंकि वो आइडियाज बाद में आपको टीच भी करने हैं। <clears throat> तो अगर आप टैरो सीखने की चाह रखते हो तो मैं टैरो सिखाती हूँ, जो मेरा first batch tarot learning course का लेवल वन जो है, not first batch, level one fourth fifth batch है मुझे लगता, वो पाँच अप्रैल से शुरू हो रहा है। तो अगर आप साइन इन करना चाहते हो, ये इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल है, तीन वीक का कोर्स है और इस कोर्स के लिए आपको टेन मिनट्स की फ्री टैरो रीडिंग भी, पर्सनल रीडिंग आपको फ्री मिलेगी और सर्टिफिकेट्स भी अवेलेबल हैं। मैं तीन बैच पढ़ाती हूँ तीन महीनों में। तो अगर आपको ये कोर्स सीखना, और मैं बड़े आराम से पूरी अच्छी तरह डिटेल में सिखाती हूँ जब तक आप professional tarot reader, confident professional tarot reader नहीं बन जाते। <laughs> तो अगर आपको ये कोर्स मुझसे सीखना है या पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप मुझे angelguidance2020@gmail.com पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो और अपना व्हाट्सएप नंबर सेंड कर सकते हो। तो thank you, thank you, thank you, thank you so much for watching pile three and bye for now.